का फिर से बहुत बहुत अभिनंदन आपके अपने channel education hub for all में। आज से आपका एक नया सीरीज स्टार्ट होने जा रहा है जिसका नाम है परीक्षा मंथन 66th BPSC प्रारंभिक परीक्षा 2020 करंट अफेयर्स एवं सामान्य ज्ञान विशेषांक। और ये बीपीएससी के लिए महासम महसंग्राम, इसका थंबनेल है महसंग्राम सीरीज वन आज से आपका स्टार्ट हो रहा है। इसको एक भी, इसके एक भी सीरीज को नहीं छोड़ना है। ये नई बुक आई है वर्षिकांक, जो भी एक लक्ष्य वन टू थ्री मंथन का जो भी पढ़े हैं वो सारे चीज़ इसमें समाहित है, इसलिए इस सीरीज को बिना छोड़े प्रत्येक सीरीज को देखें। और हाँ, जो भी नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच सके। और लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, इससे प्रोत्साहन मिलती है। और हाँ, ये वैसे छात्र के लिए हैं, छात्र छात्राओं के लिए हैं जो सुदूर इलाकों में रहते हैं, उनके पास मटेरियल नहीं पहुंच पाती है। और हाँ, समय बहुत कम बची है सिक्सटी सिक्स बीपीएससी के लिए, इसलिए इसके प्रत्येक चीज़ को देखें। और अब वीडियो ज़रा लंबा होगा, इसलिए थोड़ा टाइम देकर देखें। तो चलें हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का हमारा महसंग्राम का सीरीज वन। चलिए स्टार्ट। पहला आज हम लोग कर रहे हैं राष्ट्रीय। राष्ट्रीय में आज पाँच से दस तक, पेज नंबर पाँच से दस तक हम लोग करेंगे। चलते हैं। आज सबसे पहला हमारा जो है इसमें पॉइंट है गुप्तकार समझौता। तो गुप्तकार समझौता क्या है, आइए हम इसे देखते हैं। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे तो फिर देखेंगे जम्मू कश्मीर में जो ज़मीन खरीद बिक्री अब खरीद सकते हैं। पहले था कि वहाँ पे बाहरी लोग ज़मीन नहीं खरीद सकते थे। तो आइए देखते हैं गुप्तकार समझौता क्या है। हो सकती है पीडीएफ बनाने में थोड़ा सा प्रिंट क्लियर ना हो, तो आप सुनेंगे ध्यान से, सुनकर भी लिख सकते हैं पॉइंट को। तो चलिए, गुप्तकार समझौता क्या है। हाल ही में जम्मू कश्मीर में कांग्रेस के अतिरिक्त पांच दलों ने अनुच्छेद 370 के मुद्दे पर अपनी राजनीतिक राय रखी। इस संयुक्त बयान पर दस्तखत करने वाली वालों में जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष अध्यक्ष जी ए मीर के अतिरिक्त, पहले जो किए थे दस्तखत जी ए मीर ने किए थे, उनके अतिरिक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Farooq Abdullah, PDP chief Mehbooba Mufti Ali Mufti, Jammu Kashmir people's Congress के अध्यक्ष सज्जाद लोन और जम्मू कश्मीर अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के वरिष्ठ उपाध्यक्ष मुजफ्फर शाह और सीपीएम के नेता एम वाई तार तारिगामी शामिल थे। विदित हो कि कांग्रेस के अतिरिक्त जम्मू कश्मीर के इन पांच राजनीतिक दलों ने सर्वसम्मति से यह संकल्प लिया है कि 5 अगस्त 2019 से पहले वाले जम्मू कश्मीर के विशेष जम्मू कश्मीर के विशेष विशेष दर्जे का, दर्जे को बहाल करने के लिए वे पूरे संघर्ष करेंगे, पूरा संघर्ष करेंगे। मतलब जो पहले था वैसा ही हो जाए, 5 अगस्त 2019 से पहले जैसा था, मतलब 370 जिस तरह का जो भी था वही बहाल हो जाए। अपने बयान में इस नए राजनीतिक गुट ने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा लिया गया 300 साल 370 का खात्मे का फैसला, मतलब 370 का जो खात्मे का फैसला जो लिया गया है, ये लोग बोलते हैं कि ये पूरे तरह से क्या है, असंवैधानिक था। क्या था? पूरे तरह से असंवैधानिक था, जो कि 370 का मामला खत्म हुआ है। गुप्तकार घोषणा पत्र दो जारी, एक जारी किया था जिसमें कि सभी लोग सहमति नहीं बने थे, लेकिन गुप्तकार घोषणा पत्र दो जो आया तो धारा 370 की बहाली के लिए इन राजनीतिक दलों ने अपने संयुक्त बयान वाले प्रपत्र गुप्तकार घोषणा पत्र दो को भी मीडिया के साथ साझा किया। इन राजनीतिक दलों के अनुसार सरकार द्वारा लगाई गई पाबंदियों के कारण 4 अगस्त 2019 को गुप्तकार प्रथम घोषणा पर हस्ताक्षर करने वालों में आपस में बातचीत नहीं हो पाई थी, किंतु अब फिर से इस पर संवाद शुरू हो गई है। तो कुल मिला के क्या समझे आप, गुप्तकार समझौता से क्लियर हो गया। 370 जो मामला है, 370 का जो मामला है जो जम्मू कश्मीर में हटाया गया है, उसके लिए ये लोग चाहते हैं फिर से वो बहाल हो, इसलिए ये सारे जो वहाँ के लोकल पार्टी और संगठन है वो सब मिलके एक समझौता करके एक संगठन बनाए हैं, उसका नाम दिया गया गुप्तकार समझौता के तौर पे। ये लोग चाहते हैं कि इसे ख़त्म किया जाए, इसलिए ये लोग इस पे अडिग हैं। अब नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है हमारा जम्मू कश्मीर में भूमि खरीदने की इजाज़त। अब जम्मू कश्मीर में जो है आम लोग भी ज़मीन खरीद सकते हैं, लेकिन कैसी, तो गैर कृषि भूमि खरीद सकते हैं। और गैर कृषि भूमि पे भी अगर अस्पताल या फिर शिक्षा से रिलेटेड कोई वर्क है तो वो भी उस पर हो सकता है। तो आइए इसे विस्तृत से देखते हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में जम्मू कश्मीर में भूमि भूमि संबंधित मामलों का नियंत्रित करने वाले नए नियम अधिसूचित कर दिए हैं। इस कानूनों के माध्यम से अब कोई भी भारतीय नागरिक केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में गैर कृषि भूमि खरीद सकता है। केंद्र सरकार ने एक अधिसूचना के माध्यम से जम्मू कश्मीर में भूमि खरीदने के लिए अस्थायी निवासी होने की शर्त को समाप्त कर दी। पहले था कि जमीन जो खरीदेंगे वहाँ पे वो वहाँ के अस्थायी निवासी होने चाहिए, लेकिन ये इसे खत्म कर दिया गया है, जिससे अब जम्मू कश्मीर में गैर कृषि भूमि खरीदने के लिए किसी भी प्रकार के अधिवास या अस्थायी निवासी प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं थी जो पूर्व में पड़ती थी। हालांकि कृषि योग्य भूमि को इसके तहत शामिल नहीं किया गया है। इसकी खरीद अभी भी अब अभी भी इसकी जो खरीद करेंगे कौन करेंगे, तो जो वहाँ के लोकल हैं और जो वहाँ के अस्थायी निवासी हैं। बट इस पे आप क्या कर सकते हैं कि आ, इस ज़मीन पे अगर किसी प्रकार की शैक्षणिक कार्य के लिए या फिर आ, किसी प्रकार के शैक्षणिक कार्य को करने के लिए या फिर स्वास्थ्य के देखभाल सुविधाओं की स्थापना हेतु प्रयोग किया सकता है। नए प्रावधान के तहत क्या होगा, कोर कमांडर के पद के ऊपर पद का कार्यरत सेना का कोई भी अधिकारी राज्य के किसी स्थानीय क्षेत्र को सामरिक रूप से भी घोषित कर सकता है, जिसका उपयोग केवल सशस्त्र बलों द्वारा परिचालन और प्रशिक्षण संबंधी आवश्यकताओं के लिए किया जाएगा। अब हम लोग देखेंगे पेज नंबर ये सिक्स था, सेवन का लगता है मिसप्रिंट हो गया है, सॉरी सेवन मैं बता देता हूँ आपको। सेवन में कुछ है नहीं, इसमें क्या है, डायरेक्ट पोर्ट एंट्री एक है, डायरेक्ट पोर्ट एंट्री। हाल ही में केंद्र सरकार ने मंत्री मनसुख मांडविया ने आ, ने तमिलनाडु के तूतीकोरिन में एक बंदरगाह है जिसका नाम है चिदम्बरनार पर वो जो ला, लागत रसद लागत जो लगता है जाने आने में जो माल जो भेजा जाता है अंदर का उद्घाटन किया है। इस सुविधा को 30 वर्ष तक संचालित करने के लिए केंद्र केंद्रीय भंडारण निगम के साथ समझौता किया गया है। ठीक है, इसमें कुछ खास था नहीं इसलिए। अब एक है पंजाब सरकार के कृषि विधेयक। अब कृषि विधेयक जो अभी लागू हुआ है, हाल ही में केंद्र सरकार ने नए कृषि कानून को कानून का विरोध करते हुए पंजाब, अभी जो नया कृषि कानून आया है उसका विरोध करते हुए पंजाब विधानसभा ने चार कृषि विधेयक पारित किए हैं, जिसमें बीते माह केंद्र द्वारा लागू किए गए तीन कृषि कानून में बदलाव करने के लिए ये तीन संशोधन विधेयक भी शामिल है। अब एक और था इसमें एकल पुरुष अभिभावक के लिए चाइल्ड केयर लीव। पहले क्या था कि वैसे जो विदुर हैं या फिर सिंगल हैं उन्हीं को चाइल्ड केयर लीव के लिए छुट्टी दिया जाता था, लेकिन अब क्या हो गया है कि सभी लोगों को अब इसमें लीव मिलेगा बच्चों के देखभाल के लिए। ठीक है, अभी ऐसा आया है। उसमें दिव्यांग का पहले लिमिटेशन था तो अब वो भी खत्म हो गया है। किसी भी एज के दिव्यांगों का केयर टेक करने के लिए उनके फादर्स को, फादर पिता पिता लोगों को अब छुट्टी मिलेगी। ठीक है, तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे संशोधन विधेयक जो हुआ, तो वो लोग चार विधेयक सॉरी तीन विधेयक पे घोषणा लागू की है पंजाब सरकार ने। किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य, देखिए यहाँ पे क्या है, थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है, कोई बात नहीं है, मैं बताता हूँ। किसान उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन और सुविधा विशेष प्रावधान और पंजाब संशोधन अधिनियम, इस पे इसी विधेयक के माध्यम से कृषि उपज समिति के अधिनियम 2016 के संबंध में राज्य के यथास्थिति की घोषणा की गई है। विधेयक यह सुनिश्चित करने का प्रयास करता है कि निजी व्यापारियों को भी सरकारी मंडियों की तरह विनियमित किया जाए, इनका ये कहना है। दूसरा है आवश्यक आवश्यक वस्तु विशेष प्रावधान और पंजाब विधेयक 2020। पंजाब सरकार पंजाब सरकार के इस विधेयक का उद्देश्य उपभोक्ताओं को जमाखोरी और कालाबाजारी की कुप्रथाओं से सुरक्षित कर, प्रदान करना। यह विधेयक पंजाब राज्य को असाधारण परिस्थिति जैसे कि अकाल, मूल्य वृद्धि, प्राकृतिक आपदा या कोई अन्य स्थिति में उत्पादन, आपूर्ति, वितरण और स्टॉक सीमा को विनियमित करने का प्रतिबंधित करने के लिए आदेश देने की शक्ति देता है। अब उसके बाद आते हैं हम लोग पहला हर घर जल। अभी गोवा क्या है आपका, हर घर जल, वहाँ के हंड्रेड परसेंट घर में घरेलू नल कनेक्शन हो चुकी है। तो हाल ही में गोवा ग्रामीण क्षेत्रों में दो लाख दो करोड़ तीस लाख ग्रामीण ग्रामीण परिवारों को सफलतापूर्वक हंड्रेड परसेंट कार्यात्मक घरेलू कनेक्शन दे दिया गया है। ये जो इनका लक्ष्य था 2024 तक था ये, लेकिन ये समय से पहले इन्होंने प्राप्त कर लिया इसे, यानी कि कब प्राप्त कर लिया तो 2020 में ही प्राप्त कर लिया। 2020-21 में केंद्र सरकार के द्वारा इनको अब राशि भी बढ़ा दिया गया है, 12 करोड़ 40 लाख रुपया अब इन्हें दिया जाएगा। दूसरा देखते हैं कृषि कानून क्या है, प्रावधान क्यों हो रहा है, इस पे विरोध, इसे भी देखते हैं। कृषि कानून है क्या, कृषि कानून क्या है, इसका प्रावधान क्यों हो रहा है। हाल ही में राष्ट्रपति ने किसान संबंधी तीनों विधेयकों को मंजूरी दे दी है। आइए समझते हैं कि इन तीनों विधेयक में क्या प्रावधान किया गया है। कृषि उपज और व्यापार वाणिज्य पे इस पे जो संशोधित किया गया विधेयक बनाया गया है कृषक के लिए, उपज और व्यापार और वाणिज्य के लिए संवर्धन और <clears throat> सरलीकरण अधिनियम 2020। इस कानून में एक जैसा एक ऐसा इकोसिस्टम बनने का प्रावधान है जहां किसानों और व्यापारियों को मंडी से बाहर फसल बेचने की आज़ादी होगी। पहले ऐसी आज़ादी नहीं थी। प्रावधानों में राज्य के अंदर दो राज्यों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने की बात कही गई है। मार्केटिंग और परिवहन पर खर्च कम करने की बात कही गई है। कृषक सशक्तिकरण पर बल दिया गया है और कृषि सेवा पर करार अधिनियम 2020। इस अधिनियम में कृषि करारों पर राष्ट्रीय फ्रेमवर्क का प्रावधान किया गया है। ये अधिनियम कृषि उत्पादों की बिक्री, फर्म सेवा सेवाओं, कृषि बिजनेस फर्मों, प्रोफेसर्स थोक प्रोसेसर्स, थोक विक्रेताओं, बड़े खुदरा विक्रेताओं और निर्यातकों के साथ किसानों को जुड़ने के लिए सशक्त करता है। इसके अतिरिक्त इस विधेयक के माध्यम से अनुबंधित किसानों को गुणवत्ता वाले बीज की आपूर्ति सुनिश्चित कराना है। तकनीकी सहायता और फसल स्वास्थ्य की निगरानी, ऋण की सुविधा और फसल बीमा की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं आवश्यक वस्तु का संशोधन अधिनियम 2020। इस अधिनियम में अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज, आलू को आवश्यक वस्तुओं की सूची से हटाने का प्रावधान है। जिसमें क्या क्या है, जिस किससे किससे हटाया जाएगा, तो अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज, आलू को आवश्यक वस्तुओं की सूची से हटाने का प्रावधान किया गया है। एक समूह का मानना है कि अधिनियम के प्रावधानों से किसानों को सही मूल्य मिल सकेगा, क्योंकि बाजार में स्पर्धा बढ़ेगी। क्यों हो रहा है विरोध? किसान संगठन का आरोप है कि नए कानून के लागू होते ही कृषि क्षेत्र में कृषि क्षेत्र में भी अब पूंजीपतियों का कारपोरेट घरानों के हाथों में चला जाएगा और इसका नुकसान किसानों को होगा। इसका किसान नेताओं का मानना है कि किसान को किसानों को अगर बाजार में अच्छा दाम मिल रहा ही रहा है तो बाहर क्यों जाते हैं। जिन उत्पादों पर किसानों को एमएसपी नहीं मिलती उन्हें वो कम दाम पर बेचने को मजबूर हो जाते हैं। किसानों के अंदर इस बात को लेकर डर है कि इस कानून के बाद सरकार धीरे धीरे एमएसपी को ख़त्म कर देगी। अब पोषण माह, आपको पता है कि पोषण माह सितंबर को वर्ष सितंबर माह को पोषण माह घोषित किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने सितंबर 2020 को पोषण माह 2020 पहल लॉन्च की। विदित हो कि वर्ष 2018 के बाद से पोषण माह अभियान के तहत वर्ष 2018 के बाद से वर्ष 2018 के बाद से पोषण अभियान के तहत प्रत्येक वर्ष सितंबर माह को पोषण माह के रूप में मनाया जा रहा है। पोषण माह के मुताबिक संबंधित कुछ मुख्य बातें हैं, उन्हें हम देख लेते हैं। इसमें महीने भर गतिविधियों को शामिल किया गया है, जिसमें प्रसव प्रसव पूर्व देखभाल, माने किसी भी गर्भवती महिला का जो प्रसव से पूर्व की देखभाल होती है, इसमें इसे बल दिया गया है। इष्टतम स्तनपान, एनीमिया, विकास की निगरानी, लड़कियों की शिक्षा, आहार, विवाह की सही उम्र, स्वच्छता और साफ सफाई तथा स्वस्थ भोजन, फूड फोर्टिफिकेशन आदि शामिल हैं। ये गतिविधियाँ सामाजिक और व्यवहार परिवर्तन, संचार, social and behavioural change communication WCC पर ध्यान केंद्रित करती है तथा जन आंदोलन दिशा निर्देशों पर आधारित है। डब्ल्यूसीसी ज्ञान, दृष्टिकोण, मानदंड, विश्वास और व्यवहार में परिवर्तन को बढ़ावा देने के लिए संचार दृष्टिकोण का एक राजनीतिक उपयोग है। इसमें अब देखते हैं स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ है, गुजरात है। वहाँ पे पोषण पार्क बनाया गया है। Statue of statue of unity जिसकी हाइट 182 मीटर है और ये सबसे बड़ा है। तो वहीं पे क्या हुआ है कि अब पोषण पार्क भी बनाया गया है, जहां मौज मस्ती के साथ पोषण संबंधी जानकारी भी ली जा सकती है। अब देखते हैं एक मिशन कर्मयोगी, मैंने पहले भी बता चुका है, हमारा जो पहला जो लेक्चर फर्स्ट आया था जनरल परीक्षा मंथन Lakshya- 5 का, उसमें भी हम लोग पढ़े हैं। इसमें भी हम लोग देखते हैं मिशन कर्मयोगी है क्या। मिशन कर्म कर्मयोगी मुख्यतः सिविल सेवा क्षमता विकास के लिए नई राष्ट्रीय अवसंरचना है। कार्यक्रम के मुख्य मार्गदर्शक क्या हैं। इसमें पहले क्या होता था, ऑफ साइट सीखने की पद्धति थी, अब क्या होगी, ऑन साइट सीखने की पद्धति पर बल दिया जाएगा। शिक्षण सामग्री संस्थान तथा कर्मियों सहित साझा प्रशिक्षण अवसंरचना परितंत्र का निर्माण करना, सिविल सेवा से संबंधित सभी पदों को भूमिकाओं, गतिविधि तथा दक्षता के ढांचे में संबंधित दृष्टिकोण के साथ अद्यतन करना और प्रत्येक सरकारी निकाय में चिन्हित ट्रैक के ट्रैक के लिए प्रासंगिक अधिगम विषय वस्तु का सृजन करना और प्रदान करना। जम्मू कश्मीर में अब हिंदी, उर्दू समेत पांच भाषा मान्यता प्राप्त भाषा वहाँ की हो गई है, आधिकारिक भाषा हो गई है वहाँ की। कौन कौन सितंबर 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जम्मू कश्मीर आधिकारिक भाषा विधेयक पर हस्ताक्षर कर दिया। गौरतलब है कि इसके तहत अब जम्मू कश्मीर में पांच राज्य की भाषा होगी। इसमें उर्दू, हिंदी, अंग्रेजी, कश्मीरी और डोगरी को आधिकारिक भाषा का दर्जा देने का प्रावधान है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे याद रखना है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं स्वच्छता सर्वेक्षण 2020। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में अभी हाल में ही रिपोर्ट आई है, जिसमें कि आपको भी पता है कि लगातार इंदौर चौथे वर्ष सबसे स्वच्छ शहर में वो हुआ है, भारत का सबसे स्वच्छ शहर है इंदौर घोषित किया गया है। वहीं गुजरात का सूरत दूसरे नंबर पर और महाराष्ट्र का नवी मुंबई तीसरे नंबर पे है। अब स्वच्छ शहर के साथ साथ अब देश के गंदे शहर की भी समीक्षा की गई है। बिहार की राजधानी पटना स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के नतीजों में सबसे निचले पायदान पर है। छोटे शहर में श्रेणी में बिहार का गया सबसे गंदा शहर घोषित हुआ है। विदित हो कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 को दो श्रेणियों में 10 लाख से ज़्यादा जनसंख्या वाले शहर और 10 लाख से आबादी वाले कम के आधार पर उसका घोषणा किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं आप हमारा है बोडो समझौता। बोडो समझौता के बारे में जैसे आपको पता है कि एक समुदाय है कहाँ की, तो असम। तो अब इसमें 27 जनवरी 2020 को भारत सरकार, असम सरकार और बोडो समूह के बीच एक समझौता ज्ञापन पे हस्ताक्षर हुई है। इस समझौते का मुद इस समझौते का मुख्य उद्देश्य है असम में शांति व्यवस्था स्थापित करना और विकास गतिविधियों को बढ़ावा देना। ध्यातव्य है कि इसके पहले दो समझौते वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे और वर्ष 2003 में भी हुई है। बोडो समुदाय और केंद्र तथा असम सरकारों के बीच हो चुके हैं। इस समझौते के माध्यम से बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट को अब चेंज करके क्या हो गया है, का नाम बदल दिया गया है, बोडोलैंड टेरिटोरियल रीजन कर दिया गया है। बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट का विस्तार असम के कोकराझार, चिरांग, बक्सा और उडलगिरी जिलों में है। विदित हो कि बीटीएडी क्षेत्र भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची में शामिल है, जिसे नागरिकता संशोधन कानून 2019 से बाहर रखा गया है। मुख्यतः इसमें था क्या, मिजोरम और असम के क्षेत्रों में जो लोग बोडो के समुदाय थे, उन्हें वहाँ से अब यहाँ जो लोग आ गए हैं वो अब यहीं रहेंगे, उन्हें सरकार अपनी तरफ से देखभाल करेगी, उनके सारे खर्चों को उठाएगी। चलिए अब आगे देखते हैं। अब है रेलवे का निजीकरण। नेक्स्ट पॉइंट है आपका रेलवे का निजीकरण जो है क्यों हो गया, कैसे हो गया, अभी बहुत चर्चा में है। रेलवे का निजीकरण, इसकी देख रेख, इसकी व्यवस्था, साज सज्जा, लेट लतीफ़ को देखते हुए विवेक देवराय समिति ने विवेक देवराय समिति वर्ष 2014 में रेलवे बोर्ड ने प्रमुख रेल परियोजना के संसाधन जुटाने और रेलवे बोर्ड के पुनर्गठन हेतु एक समिति का गठन किया। वो समिति याद रखिएगा कौन है, विवेक देवराय समिति। इस समिति ने वर्ष 2015 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। रेल के डब्बों तथा इंजन के निजीकरण की बात की गई, कही गई है और इसका पक्ष लिया गया है। तो याद रखिएगा निजीकरण किसका, तो डब्बों का, रेल के डब्बों तथा इंजन का बात हुई है। ठीक है, वो ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि निजीकरण से तात्पर्य ऐसी है कि अब जो गवर्नमेंट की जो भी संपत्ति है उस पर उसकी देखरेख अब निजी हाथों में दी जाएगी, या फिर निजी लोग जो भी सरकारी संपत्ति संस्था है, निजी निवेश भी अनुमति होगी। निजीकरण के कारण क्या है, भारतीय रेलवे अपने रख रखाव में आधुनिकीकरण में सबसे पीछे है, खड़ी नहीं उतर पा रही है, अन्य देशों के रेलवे के अपेक्षा यहाँ पे पीछे हैं। भारतीय रेलवे लेट लतीफ़ी तथा अव्यवस्था के कारण भी बदनाम है और फूडिंग एवं लॉबिंग तथा स्वच्छता के स्तर पर भी भारतीय रेलवे काफ़ी पिछड़ी नजर आती है। निजीकरण के फायदे क्या होंगे इसे भी हम लोग देख लें। बेहतरीन, इसकी बेहतर बुनियादी ढांचा होगी, किराए में वृद्धि नहीं होने की संभावना है, अत्यधिक ट्रेनों के संचालन से रोजगार में भी सृजन होगी, उम्मीद है, गुणवत्ता में सुधार अपेक्षित है। अब दूसरा हम लोग देख रहे हैं जम्मू कश्मीर का भारतीय रेलवे में रखरखाव, आधुनिकीकरण। भारतीय रेलवे में लेट भी होती थी, फूडिंग, लॉबिंग, स्वच्छता नजर आती थी। अब जो इसका निजीकरण का फायदा हो गया, बेहतरीन बुनियादी ढांचा होगा, किराए में वृद्धि होगी संभावना, अत्यधिक ट्रेनों के संचालन से रोजगार सृजन की उम्मीद बढ़ेगी, गुणवत्ता में सुधार अपेक्षित है। अब जम्मू कश्मीर का आप नया मानचित्र सामने आया। दो नवंबर उन्नीस सौ दो हज़ार दो नवंबर दो हज़ार उन्नीस को केंद्र सरकार ने दो नए मानचित्र को आ, आ, वो किया, प्रकाशित किया है। केंद्रीय केंद्र शासित राज्यों जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख का नया राजनीतिक मानचित्र जारी करने के साथ ही भारत का भी राजनीतिक मानचित्र जारी किया है। माने केंद्र शासित राज्यों में जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ साथ अब भारत का भी मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र जारी किया है। नए मानचित्र के अनुसार पाकिस्तान अधिकृत पीओके के जो मीरपुर तथा मुजफ्फराबाद जिला है, अब किसका हिस्सा दिखाया गया है, तो इसे जम्मू कश्मीर का हिस्सा बताया गया है, दिखाया गया है। ठीक है, एक्चुअली में इन दोनों जिलों सहित जम्मू और कश्मीर में 22 जिले होंगे। अब इसे देख ले थोड़ा सा हल्का सा। भारत का जो नया राजनीतिक मानचित्र के अनुसार लेह भारत का सबसे बड़ा जिला बन गया है, इसे याद रखिएगा। मोटे मोटे भारत के नए राजनीतिक मानचित्र के अनुसार, इसे हम लोग देखेंगे अगले सीरीज में, फिर मैं बता रहा हूँ। भारत के नए राजनीतिक मानचित्र के अनुसार लेह भारत का सबसे बड़ा जिला होगा। और अभी जो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019, जिसे भारतीय संविधान की धारा 370 के निराकरण के बाद लागू किया गया, में पूर्व के जम्मू एवं कश्मीर राज्यों को जम्मू एवं कश्मीर और लद्दाख के दो नए संघ शासित प्रदेशों के रूप में पुनर्गठित किया गया है। नए संघ शासित प्रदेश लद्दाख और कारगिल लेह के दो जिले होंगे। पूर्व के शेष जम्मू एवं कश्मीर राज्य में नया संघ शासित प्रदेश जम्मू एवं कश्मीर हैं। चलिए आगे नेक्स्ट पेज में हम लोग बात करेंगे इस पे। ये 10 पेज तक आपका हो गया, 5 से 10 तक आपका इसमें दिया गया है। ये महसंग्राम सीरीज परीक्षा मंथन की है, 66th BPSC के लिए स्पेशल है। तो हाँ, और जो भी नए हैं कृपया करके सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब करना, लाइक एवं कमेंट जरूर करें, इससे प्रोत्साहन मिलती है वीडियो बनाने के लिए। और बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़ें। Bye bye, take care.